हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आप देख रहे हैं Shahi Pathshala और मैं हूं बीके Singh. Daily hundred and important current affairs लेकर आपके बीच उपस्थित होता हूं। तो आइए शुरू करते हैं। पहला है के एम पट्टास्वामी बनाम भारत संघ 2017 मामला किससे संबंधित है? तो ये जो के एम पट्टास्वामी बनाम भारत संघ 2017 मामला है ये निजता के अधिकार से संबंधित है। यहाँ पर मैं जानकारी दे दूं आप लोग को कि के एम पट्टास्वामी बनाम भारत संघ का मामला जो 2017 में लाया गया था, इसमें महिलाओं की सेक्सुअल ऑटोनॉमी से संबंधित एक याचिका है जो सुप्रीम कोर्ट में लंबित है। वर्तमान समय में मैरिटल रेप का मामला जो है यह सुर्खियों में रहा है। के एस पट्टास्वामी बनाम भारत संघ 2017 मामले में सुप्रीम कोर्ट ने निजता के अधिकार को अनुच्छेद 21 के तहत मौलिक अधिकार माना था। भाग तीन में अनुच्छेद 21 क्या कहता है उसको जानते हैं। प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के संरक्षण की बात करता है अनुच्छेद 21। तो ये था हमारा के एम स्वामी बनाम भारत संघ 2017 मामला किससे संबंधित है? तो आपको याद रखना है ये निजता के अधिकार से संबंधित है। दूसरा है, हाल ही में खबरों में रहा भंडारी समुदाय किस राज्य से संबंधित है? तो भंडारी समुदाय का संबंध जो है महाराष्ट्र और गोवा से है। भंडारी समुदाय जो है ये ताड़ी निकालने और बगीचों में आ, मतलब बगीचों में करने से जुड़े हैं, यानी बगीचों में रहने से जुड़े हुए हैं। ये थोड़ा मिस्टेक लग रहा है यहाँ पर, बगीचों में रहने से जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जीआईबी किस राज्य का राजकीय पक्षी है? तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है यह राजस्थान राज्य का राजकीय पक्षी है। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के बारे में यहाँ पर थोड़ी जानकारी ले लीजिए। भारत के सबसे गंभीर रूप से लुप्त प्राय पक्षी में से एक हो गया है आपका ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। आईयूसीएन की रेड डेटा लिस्ट में किसी प्रजाति पर खतरे की सबसे गंभीर कैटेगरी में इसको रखा गया है। अच्छा, आईयूसीएन का फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है International Union for Conservation of Nature. International Union for Conservation of Nature यानी अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ। ठीक है, आइए नेक्स्ट है भारत में ब्लू माउंटेन नेशनल पार्क जो कि हाल के दिनों में काफी चर्चा में रहा है, किस राज्य में स्थित है? तो ये किस राज्य में स्थित है? ब्लू माउंटेन नेशनल पार्क जो है मिजोरम राज्य में स्थित है। ब्लू माउंटेन नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? मिजोरम राज्य में स्थित है। अगला है भारत की पहली पैरा बैडमिंटन अकादमी किस शहर में स्थापित किया गया है? तो भारत की पहली पैरा बैडमिंटन अकादमी जो है यह उत्तर प्रदेश के लखनऊ शहर में घोषित किया गया है।
ठीक है, अगला है सैयद मोदी अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन टूर्नामेंट 2022 में एकल महिला का खिताब किसने जीता है? तो सैयद मोदी अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन टूर्नामेंट 2022 में पीवी सिंधु ने एकल खिताब अपने नाम कर लिया है। नेक्स्ट है, भारत के किस सलामी बल्लेबाज को आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर चुना गया है? तो स्मृति मंधाना को आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर चुना गया है। ठीक है, सलामी बल्लेबाज है ये भारत के। उसके बाद नेक्स्ट है, राष्ट्रीय बालिका दिवस 24 जनवरी को मनाया जाता है, इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो इसकी शुरुआत जो है वर्ष 2008 में की गई थी। यहाँ पर एक जानकारी और है कि 24 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस भी मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस जो है 24 जनवरी को, और 24 जनवरी को ही राष्ट्रीय बालिका दिवस भी मनाया जाता है। 24 जनवरी राष्ट्रीय बालिका दिवस कब से मनाया जाता है? तो 2008 से ये जानकारी आप ले चुके हैं। अच्छा, हुआ क्या था कि 24 जनवरी 1966 को भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री के रूप में श्रीमती इंदिरा गांधी ने शपथ लेते और महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए प्रत्येक वर्ष 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका के दिवस के रूप में मनाया जाता है। उसके बाद अगला है, सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2022 किसे प्रदान किया गया है? तो आपदा प्रबंधन पुरस्कार जो है ये 2022 में संस्थागत श्रेणी में जो है गुजरात आपदा प्रबंधन संस्थान को मिला है और व्यक्तिगत श्रेणी में सिक्किम राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के उपाध्यक्ष विनोद शर्मा को ये पुरस्कार दिया गया है। तो दोनों याद रखिएगा कि सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2022 किसे प्रदान किया गया है? तो संस्थागत श्रेणी में गुजरात आपदा प्रबंधन संस्थान को और व्यक्तिगत श्रेणी में सिक्किम राज्य के आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के उपाध्यक्ष, क्या नाम है, विनोद शर्मा, इनको मिला है। ठीक है, अब नेक्स्ट है भारतीय रिजर्व बैंक क्या है कि ओवरनाइट वेरिएबल रेपो रेट यानी वीआरआर नीलामी आयोजित किया है। यह नीलामी कितने राशि के लिए किया गया है? तो यह नीलामी जो है पचहत्तर हजार करोड़ रुपए के लिए किया गया है। उसके बाद नेक्स्ट है 250 करोड़ से बिहार में लागत से होना चाहिए, यहाँ पर 250 करोड़ की लागत से बिहार में, बिहार के किस जिला में बनाया जाएगा एशिया का सबसे बड़ा एथेनॉल प्लांट? पूरा इस प्रकार से सुन लीजिए, सटीक सुनने में नहीं लग रहा है, होना चाहिए 250 करोड़ की लागत से बिहार के किस जिला में एशिया का सबसे बड़ा एथेनॉल प्लांट, एशिया का सबसे बड़ा एथेनॉल प्लांट जो है वो लगाया जाएगा।
तो ये लगाया जाएगा भोजपुर जिला में और जगह का नाम है देवड़ी। तो देवड़ी में, भोजपुर जिला के देवड़ी में एशिया का सबसे बड़ा एथेनॉल प्लांट लगाया जाएगा। कितने की लागत से? 250 करोड़ रुपए की लागत से। उसके बाद नेक्स्ट है plant based meat company Good Dot के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बन गए हैं? तो भाला फेंक नीरज चोपड़ा जो है गोल्ड मेडलिस्ट, ये गुड डॉट के ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं। ये क्या है? प्लांट बेस्ड यानी पौधे से निर्मित, प्लांट पौधे पर आधारित मीट कंपनी गुड डॉट के नए ब्रांड एम्बेसडर नीरज चोपड़ा को बनाया गया है। उसके बाद नेक्स्ट है A B G C. A B G C का फुल फॉर्म क्या होता है? Animation, visual, visual effect, gaming और कॉस्मेटिक्स। ठीक है, ए बी जी सी क्या हुआ? Animation, visual effect, gaming, cosmetics. Centre of excellence launch करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो ये भारत के पहले राज्य बन गए हैं Karnataka. A V G C centre of excellence launch करने वाला भारत का पहला राज्य कर्नाटक बन गया है। अब आइए अंत में हम लोग आते हैं आज के इतिहास पर। और आज का इतिहास जानने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूं कि आप में से जितने भी व्यक्ति हमारे चैनल पर नए हैं सभी कोई चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आप थोड़ा सहयोग मेरा कीजिए कि चैनल को कुछ कुछ फॉरवर्ड भी कर दिया कीजिए। फॉरवर्ड करिएगा तो मेरा दो चार लाइक, दो चार व्यू बढ़ जाएगा, तो ये आपका एहसान रहेगा। आइए तो आज का इतिहास जान लेते हैं। अपने उंगलियों को कष्ट दीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कर दिया कीजिए। वर्ष 1971 में, यानी चौबीस, आज 25 जनवरी है, 25 जनवरी 1971 में हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया। उसके बाद 25 जनवरी 1980 में प्रसिद्ध समाजसेवी संत मदर टेरेसा को भारत रत्न से सम्मानित किया गया। उसके बाद क्या है कि 1880 में भारतीय ब्रह्म समाज, यानी 25 जनवरी 1880 में भारतीय ब्रह्म समाज की स्थापना केशव चंद्र सेन ने की। ये प्रश्न आपके लिए थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि भारतीय ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की, तो आपका उत्तर हो जाता है केशव चंद्र सेन ने। और ये कब किया था? 25 जनवरी 1880 के, यानी आज ही के दिन 1880 में ब्रह्म समाज, भारतीय ब्रह्म समाज की स्थापना केशव चंद्र सेन ने किया था। तो आज के लिए इतना ही, बने रहिए Shahi Pathshala के साथ। धन्यवाद।